नमस्कार साथियों, मैं Mahesh Kumar agriculture and GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंसेक्टिसाइड्स एंड इट्स क्लासिफिकेशन, यानी कि कीटनाशक क्या होते हैं और कौन-कौन सी श्रेणियों में जो है उन्हें वर्गीकृत किया गया है, बांटा गया है, उसके बारे में जो हम आज डिस्कस करेंगे। ओके, जैसे कि हम सभी जानते हैं कीटनाशक क्या होते हैं, इंसेक्टिसाइड क्या होते हैं। ठीक है, बात करें देखिए अगर इंसेक्टिसाइड, तो इंसेक्टिसाइड क्या रहते हैं, ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस जिनका जो इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, इंसेक्ट्स को किल करने के लिए किया जाता है, उन्हें क्या कहा जाता है, इंसेक्टिसाइड कहा जाता है। वो केमिकल सब्सटेंसेस भी हो सकते हैं या कोई ऑर्गेनिक ओरिजिन के भी हो सकते हैं, यानी ऐसा कोई भी कंपाउंड या कोई भी ऐसे सब्सटेंसेस जिनका हम इस्तेमाल इंसेक्ट को किल करने के लिए करते हैं या सिंपली कहें उनकी पॉपुलेशन को इनहिबिट करने के लिए करते हैं। क्योंकि जैसे कि जो इंसेक्ट रहते हैं, कौन से इंसेक्ट, जो हार्मफुल इंसेक्ट रहते हैं, ये भी आपने ध्यान रखना है। ठीक है, यानी कि जो हार्मफुल इंसेक्ट है उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है ताकि जो है वो किस लिए, जो क्रॉप को वो कोई नुकसान ना पहुँचा पाए, तो उसे क्या कहेंगे हम, उसे कहा जाता है, उन केमिकल्स को कहा जाता है इंसेक्टिसाइड। ओके, और किसके अंदर आता है ये, प्लांट प्रोटेक्शन के अंदर जो है ये आते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं क्लास में। देखिए सबसे पहले जानते हैं जो इंसेक्टिसाइड्स हैं कौन कौन से जो है इंसेक्टिसाइड रहते हैं और किस किस श्रेणियों में जो है इंसेक्टिसाइड को बांटा गया है। ओके, द केमिकल और poison use to kill the insect is known as insecticide, यानी ऐसा कोई भी केमिकल या ऑर्गेनिक ओरिजिन का भी, भी कोई बायो इंसेक्टिसाइड वो हो सकता है, तो उसे क्या कहेंगे हम, इंसेक्टिसाइड कहा जाता है, जिसको जो नॉर्मली अगर हम कहें तो इंसेक्ट को किल करने के लिए जिस जहर का इस्तेमाल किया जाता है, जिस रसायन का इस्तेमाल किया जाता है। Okay, this insecticide act was enacted on second September 1968। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है इंसेक्टिसाइड एक्ट लाया गया। कब लाया गया? 2 सितंबर 1968 को जो है लाया गया। ठीक है, इस इंसेक्टिसाइड के अंदर क्या रखा गया, इसने पूरा का पूरा जो है इंसेक्टिसाइड जो इंडस्ट्रीज है उनको एक तरह से रेगुलेट करना शुरू किया। रेगुलेशन की बात अगर हम करें, किस चीज को रेगुलेट करना शुरू किया गया कि जो यूज है उसका इस्तेमाल जो है कितना किया जाना चाहिए, किस फसल पर कौन सा इंसेक्टिसाइड जो है इस्तेमाल किया जाना चाहिए, कितने अमाउंट में जो है उसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, तो वो रेगुलेट हो गया। ठीक है, साथ ही साथ प्रोडक्शन किस तरह से मैन्युफैक्चर किया जाना चाहिए, ओके, और किस अमाउंट में मैन्युफैक्चर किया जाना चाहिए, प्रोडक्शन रिलेटेड, सेल रिलेटेड, उसका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट रिलेटेड, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड, डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड, जितने भी मीन्स उसमें जो भी प्रोसेसेस होते हैं, ऑपरेशंस होते हैं, उन सभी प्रोसेसेस और ऑपरेशंस को रेगुलेट करने के लिए क्या लाया गया, इंसेक्टिसाइड एक्ट लाया गया। और आपने ध्यान रखना है कब लाया गया था, सेकेंड सितंबर 1968 को जो है इंसेक्टिसाइड एक्ट लाया गया था। ओके, बात करें देखिए हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में अगर देखें हम तो जैसे हम जानते हैं स्टार्टिंग का जो समय था, पहले का जो समय था, रसायनों का इस्तेमाल काफी कम होता था, ऑर्गेनिक ही खेती होती थी। ओके, जो भी इंसेक्ट्स रहते थे, जैसे कि पुराने समय पर अगर हम देखें तो जो पॉपुलेशन थी, जो डाइवर्सिटी थी इंसेक्ट्स में, यानी कीट पतंगों में भी जो भी डाइवर्सिटी पाई जाती थी, उनकी जो संख्या थी वो काफी कम थी। अगर आज के कंपैरिजन में हम बात करें तो जो पॉपुलेशन है वो भी इंक्रीज हुई है, साथ ही साथ उनमें जो है डाइवर्सिटी भी इंक्रीज हुई है, यानी कि अलग अलग स्पीशीज भी यहाँ पर डेवलप हुई हैं, इवॉल्व हुई हैं। तो वहां पर जो है इनिशियली अगर हम देखें तो पहले के समय पर इतना ज्यादा जरूरत नहीं रहती थी इंसेक्टिसाइड की और ना ही छिड़काव किया जाता था। बट अब अगर देखें तो डाइवर्सिटी और पॉपुलेशन में इंक्रीज होने की वजह से क्या हुआ है, ज्यादा से ज्यादा जो है इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल होने लगा है। और इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल अगर ना किया जाए तो क्रॉप को काफी ज्यादा नुकसान जो है इंसेक्ट पहुंचा देते हैं। ठीक है, तो वहीं पर अगर बात करें देखिए सबसे पहले तो डीडीटी यानी जिसे क्या कहा जाता है, डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। ठीक है, ये क्या था, सबसे पहला इंसेक्टिसाइड था जो किसने बनाया था, 1874 में जेल्डार द्वारा जो है सिंथेसाइज जो है ये किया गया था। ओके, डीडीटी को जो है किसके द्वारा, जेल्डार द्वारा 1874 में सिंथेसाइज किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको जो आपने ध्यान रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। बॉर्डियोक्स मिक्सचर की बात करें तो बॉर्डियोक्स मिक्सचर आप जानते हैं किसने बनाया था, पीए मिलार्डेट द्वारा जो है बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था, पीए मिलार्डेट द्वारा 1882 में फ्रांस में बनाया गया था। ओके, कौन सा था, बॉर्डियोक्स मिक्सचर, और इसे एज अ फंजीसाइड जो है इस्तेमाल में लाया जाता है। ओके, किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था ये, पीए मिलार्डेट के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास क्या दिया गया है, dinitro compound, first synthetic organic insecticide की अगर बात करें, ठीक है, जो सबसे पहला सिंथेटिक यानी कि जो मानव निर्मित ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड थी वो कौन सा था, डाइनाइट्रो क्लास के जो इंसेक्टिसाइड थे। ठीक है, जो डाइनाइट्रो कंपाउंड थे वो सबसे पहला सिंथेटिक ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड था जिसे कि 1925 ईस्वी में बनाया गया था। ओके, वहीं पर अगर देखें DDT insecticidal property discovered by Paul Muller, ठीक है, किसके द्वारा, पॉल मुलर द्वारा 1939 में जो है डीडीटी में क्या पाई जाती है, इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। इसकी जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन दी थी पॉल मुलर द्वारा जो है ये खोजा गया था। ओके, कहां पर, स्विट्जरलैंड में। Paul Muller awarded Nobel prize in 1948 for discovering insecticidal property of DDT. यानी कि जो उसके बाद क्या किया गया, उन्हें जो है नोबेल प्राइज से नवाजा गया, नोबेल प्राइज जो है अवार्ड किया गया उन्हें, इसलिए क्योंकि उन्होंने जो है इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी को ढूंढा था डीडीटी की। ओके, और उसके बाद जो है फिर इसके बाद जो है इसको 1948 के बाद, ठीक है, या हम देखें तो 1939 के बाद धीरे धीरे जो है इसको फिर किसमें, इंसेक्टिसाइड के रूप में जो है इसको इस्तेमाल किया जाने लगा था। नेक्स्ट देखिए पैराथियन, यानी जो एक तरह से क्या है ऑर्गेनो फॉस्फेट ग्रुप के अंडर आता है। जैसे आप जानते हैं दो मेजर ग्रुप रहते हैं हमारे पास, कौन से रहते हैं, एक तो ऑर्गेनो क्लोरीन ग्रुप रहता है और दूसरा हमारे पास ऑर्गेनो फॉस्फेट ग्रुप रहता है। तो जो ऑर्गेनो फॉस्फेट ग्रुप में आपका पास एक इंसेक्टिसाइड आता है जिसका क्या नाम है, पैराथियन। किसने डिस्कवर किया गया था, किसने किया था, डिस्कवर्ड बाय गरहार्ड शेल्डर द्वारा जो है ये जर्मनी में 1944 में जो है ये डिस्कवर किया गया था, याद रखना है, ठीक है। ये कुछ मेजर जो आपके कुछ इंपॉर्टेंट इंसेक्टिसाइड है इनके डिस्कवरी रिलेटेड और किस डेट में और कहां पर जो है इसे डिस्कवर किया गया था और किसने डिस्कवर किया गया था उसके बारे में जो है दिया गया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं आपके लिए, इसको जो आपने ध्यान में रखना है, ओके। चलिए नेक्स्ट देखिए आपके पास दिया गया है क्लोरडेन। क्लोरडेन यानी कि जिसे कि क्या कहा जाता है, साइक्लोडियन कंपाउंड जो है एक तरह का, ओके। इसको जो है कब ढूंढा गया था, 1945 में जर्मनी में जो है इसकी डिस्कवरी की गई थी। वहीं पर कार्बामेट इंसेक्ट की अगर बात करें तो स्विट्जरलैंड में 1947 में जो है इन इंसेक्टिसाइड को ढूंढा गया था, कार्बामेट ग्रुप के जो इंसेक्टिसाइड है। फर्स्ट जे एच मिमिक यानी कि जो जुवेनाइल हार्मोन था, ठीक है, उसको सबसे पहले किसने बनाया था एक तरह से, used in US insect growth regulator भी जिन्हें एक तरह से कहा जाता है। 1967 में जो है इन्हें ढूंढा गया था, डिस्कवर जो है इन्हें किया गया था, ठीक है, याद रखना है आपने। कौन से, जो जुवेनाइल हार्मोन है उनका एक तरह से कॉपी बनाई गई थी, आर्टिफिशियली उन्हें सिंथेसाइज किया गया था। कहां पर, यूएस में सबसे पहले 1967 में अटेम्प्ट जो है इसके लिए किए गए थे। वहीं पर देखिए नेक्स्ट आपके पास आता है डेवलपमेंट ऑफ सिंथेटिक पायरिथ्रॉइड, ठीक है। सिंथेटिक पायरिथ्रॉइड की जो डेवलपमेंट है सबसे पहले स्टार्ट कहां से हुई थी, यूनाइटेड किंगडम से स्टार्ट हुई थी, ठीक है। और साथ ही साथ देखें तो इफेक्टिव एट लो डोजेज, ये किस तरह के रहते हैं, ये जो है लोअर डोजेज में, लोअर कंसंट्रेशन में ही हाईली इफेक्टिव रहते हैं। और इनमें जो डिग्रेडेशन की अगर बात करें तो डिग्रेडेशन भी इनमें कैसे रहती है, फास्ट डिग्रेडेशन जो है इनमें होती है, यानी जब भी इन्हें अप्लाई किया जाएगा तो एकदम से क्या हो जाते हैं, ये डिग्रेड हो जाते हैं। डिग्रेडेशन की अगर बात करें तो देखिए अलग अलग तरह की डिग्रेडेशन होती है। कुछ क्या होती है माइक्रोबियल डिग्रेडेशन, यानी माइक्रोब एक्ट करके इंसेक्टिसाइड को ब्रेक डाउन करेंगे, या कुछ फोटोलाइसिस होती है लाइट की प्रेजेंस में जो है, या कुछ केमिकल रिएक्शंस के थ्रू क्या होते हैं, डिग्रेड होते हैं केमिकल, उसके बाद जो है वो क्या करते हैं, फंक्शन करना शुरू करते हैं। तो वो जो है फास्ट डिग्रेडिंग कंपाउंड है कौन से, सिंथेटिक पायरिथ्रॉइड जो है, इन्हें जो है मैन्युफैक्चर करना कब स्टार्ट किया गया था, 1970 में, 1970 में। नेक्स्ट देखिए आपके पास आता है डिस्कवरी ऑफ एवरमेक्टिन। एवरमेक्टिन की जो डिस्कवरी है, ठीक है, सबसे पहले कब की गई थी, 1980 में की गई थी। और ये किससे निकाले जाते हैं, बैक्टीरिया से जो है निकाला गया था सबसे पहले इन्हें। और ये भी कैसे रहते हैं, लो डोजेज में हाईली इफेक्टिव रहते हैं, ओके। और वहीं पर देखा जाए तो इनकी भी फास्ट डिग्रेडेशन होती है। कौन सी क्लास है आपके पास, एवरमेक्टिन जो आपके पास क्लास है, ओके। वहीं पर देखिए नेक्स्ट क्या है आपके पास, discovery of newer group. Newer group कौन कौन से, जो आपके पास जैसे नियोनिकोटिनॉइड्स है। नियोनिकोटिनॉइड में कौन सा आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट और फेमस जो इंसेक्टिसाइड है, एक कौन सा है, इमिडाक्लोप्रिड। देखिए मैक्सिमम अगर हम देखें, आपने सीड ट्रीटमेंट के बारे में पढ़ा होगा, तो जो सीड ट्रीटमेंट में क्या किया जाता है, फंजीसाइड का, इंसेक्टिसाइड का या बायोफर्टिलाइजर का इस्तेमाल किया जाता है, उससे सीड को ट्रीट किया जाता है। वहीं पर देखिए एकमात्र ऐसा इंसेक्टिसाइड है कौन सा, इमिडाक्लोप्रिड, जो कि सीड ट्रीटमेंट में हाईली यूज में लाया जाता है, सबसे ज्यादा इस्तेमाल में लाया जाता है, ध्यान रखना है, सीड ट्रीटमेंट के लिए हाईली इफेक्टिव जो है ये एक इंसेक्टिसाइड है, ओके।
Similar to natural nicotine. Mostly देखा जाए तो जो नेचुरल निकोटीन है उसी की तरह सिमिलर जो है नियोनिकोटीन रहते हैं। वहीं पर अगर देखें नेक्स्ट कौन सा ग्रुप है आपके पास, स्पिनोसिन्स। स्पिनोसिन्स जिसमें स्पिनोसाइड आपके पास इंसेक्टिसाइड है, डिराइव्ड फ्रॉम एक्टिनोमाइसिट। तो ये भी किससे निकाले गए हैं, एक्टिनोमाइसिट से ये भी निकाले गए हैं, जो कि बैक्टीरिया और फंगस की एक एक्टिनोमाइसिट क्या कहेंगे हम इसे, एक इंटरमीडिएट क्लास रहती है बैक्टीरिया और फंगस की। ओके, वहीं पर अगर देखें हम तो जो दूसरे हमारे पास ये क्या है, सारे के सारे न्यूअर ग्रुप्स हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या दिया गया है आपके पास, देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ इंसेक्टिसाइड की अगर बात की, ये तो थे हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इंसेक्टिसाइड के बारे में, कुछ जो मेजर इंसेक्टिसाइड है, इंसेक्टिसाइड के जो ग्रुप हैं, कहाँ पर डिस्कवर हुए थे, कब डिस्कवर किए गए थे, कि साइंटिस्ट ने, कौन साइंटिस्ट इन्वॉल्व थे उसकी डिस्कवरी में, तो उसके बारे में हमने अभी जाना। अब नेक्स्ट देखते हैं क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण जो है किन किन श्रेणियों में इंसेक्टिसाइड का किया गया है। अब देखिए अलग अलग आपके पास यहाँ पर क्लासिफिकेशन के यहाँ पर अलग अलग बेसिस आपके पास मिल जाए। जैसे सबसे पहले देखिए हमारे पास कौन सा दिया गया है, based on mode of entry, यानी कि जो इंसेक्टिसाइड है जब उसको प्लांट पर अप्लाई किया जाता है तो वो किस तरह से एंट्री करता है या किस तरह से प्लांट के अंदर ट्रेवल करता है, या वो जहाँ पर हम उसे अप्लाई करते हैं या वहीं रहता है या प्लांट उसको अवशोषित करके उसको एब्जॉर्ब करके अपने पूरे के पूरे सिस्टम में ट्रांसलोकेट करता है, तो वो सारा क्या कहलाता है हमारे पास, वो कहलाता है मोड ऑफ एंट्री। ठीक है, उसके बेसिस पर अगर हम देखें तो हमारे पास कौन से रहते हैं, सिस्टेमिक पॉइजन हमारे पास देखिए सबसे पहली कैटेगरी है, कौन सी है, systemic poison. Such type of chemical or poison are absorbed into the plant and translocated to the whole plant. अब देखिए सिस्टेमिक यहाँ पर नाम से ही पता चल रहा है, सिस्टेमिक यानी कि जो सिस्टम में ट्रेवल करेंगे, यानी कि पूरे के पूरे सिस्टम में ट्रेवल करेंगे, जाइलम और फ्लोएम के थ्रू जो है प्लांट के टिश्यू के अंदर, प्लांट के अंदर जो है वो एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ट्रांसलोकेट होंगे। जैसे कि देखिए हम क्या करते हैं, अप्लाई करेंगे इंसेक्टिसाइड को, स्प्रे करेंगे, कहाँ पर करेंगे, फोलियर एप्लीकेशन की जाती है, या हम अगर सॉइल एप्लीकेशन करें, सॉइल एप्लीकेशन करेंगे तो जो रूट के थ्रू वो अवशोषित किया जाएगा और पूरे प्लांट में वो फैल जाएगा, यानी कि पूरे के पूरे प्लांट में एक तरह से इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टी आ जाएँगी। अगर कोई भी इंसेक्ट प्लांट के किसी भी पार्ट में से कोई, या वहाँ से कोई सकिंग पेस्ट है, अगर वो वहाँ से पत्ते को खाता है या पत्ते को, पत्ते से रस चूसता है, सैप को चूसता है, तो वो वहाँ पर क्या हो जाएगा, किल हो जाएगा, क्योंकि वो सिस्टेमिकली हर एक प्लांट पार्ट में जो है वो फैल गया है। वहीं पर देखिए अगर हम डायरेक्ट फोलियर एप्लीकेशन करते हैं तो फोलियर एप्लीकेशन से क्या रहता है, प्लांट की जो लीव्स रहती है वो उसे अवशोषित कर लेती हैं, जो स्टोमेटा के थ्रू वो एब्जॉर्ब हो जाता है, फिर पूरे प्लांट में वो ट्रेवल करता है। तो इस तरह के जो इंसेक्टिसाइड कहलाते हैं, क्या कहा जाता है उन्हें, सिस्टेमिक पॉइजन कहा जाता है, सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड जो है कहा जाता है। Okay, such poison are translocated and concentrated more in the aerial part of plant. अगर मोस्टली अगर देखा जाए तो ये प्लांट में कैसे रहते हैं, ज्यादा से ज्यादा कंसंट्रेटेड जो है ये किस पार्ट में मिलेंगे आपको, जो एरियल पार्ट है यानी कि लीव्स में ये ज्यादा अमाउंट में आपको मिलेंगे। आपने लीव्स में इनकी एप्लीकेशन की तो लीव द्वारा ये क्या होंगे, कंसंट्रेट हो जाएँगे, लीव इनको अवशोषित कर लेगी और लीव्स में ये पूरी तरह से फैल जाएँगे। ठीक है, तो मतलब कि ज्यादा अमाउंट इनका एरियल पार्ट में ही पाया जाता है और ये कैसे रहते हैं, हाईली ट्रांसलोकेटेड रहते हैं, जाइलम और फ्लोएम के थ्रू जो है एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ये चले जाते हैं।
Insect pest start drying when they sucks the affected plant juice. अब देखिए जो इंसेक्ट पेस्ट होंगे जो प्लांट पार्ट को या तो खाएँगे या उसमें से जूसेस को सक करेंगे, तो उसमें क्या मिला होगा, पहले ही सिस्टेमिकली उसमें पॉइजन घुल गया है, तो जैसे ही वो उसे खाएँगे या उससे जो है रस को वो चूसेंगे तो वो एकदम से क्या हो जाते हैं, किल हो जाते हैं, यानी कि मर जाते हैं, ठीक है। This poison affect the metabolism. Mostly अगर देखा जाए तो सिस्टेमिक जो पॉइजन है वो उनके मेटाबॉलिज्म को यानी उनके भी सिस्टम को ही इफेक्ट करता है। जैसे कि वो प्लांट में सिस्टेमिकली वो सारे के सारे प्लांट में वो फैला ट्रेवल हुआ, उसी तरह जैसे ही अगर उन्होंने उसे खाया तो उनके भी पूरे के पूरे सिस्टम में वो क्या कर जाता है, ट्रेवल करता है और नुकसान पहुंचाता है। ओके, मोस्टली अगर देखें तो जो मार्केट में अवेलेबल रहते हैं और जो यूज किए जाते हैं Agriculture में कौन कौन से, देखिए हमारे पास डाइक्रोटोफॉस है, रोगर है, डाइमिथोएट रोगर, ठीक है, ये जो डाइमिथोएट है रोगर के नाम से मिलता है आपको। मेटासिस्टॉक्स की अगर बात करें जो मोस्टली किसके लिए, एफिड के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल में लाया जाता है। ओके, मिथाइल डेमेटॉन की अगर बात करें, देखिए मोनोक्रोटोफॉस आपके पास है जो नोवाक्रॉन के नाम से आपको मिलता है, ठीक है, फॉस्फोमिडॉन है जो डाइमेक्रॉन के नाम से आपको मिलता है, एलडी कार्ब है, कार्बोफ्यूरॉन है, थाइमेट है, ठीक है, थायोनेजिन है जो कि आपको जीनोफॉस के नाम से मिलता है। देखिए आपको जो केमिकल नेम के साथ साथ आपको इसके ट्रेड नेम का भी पता होना चाहिए, ठीक है, ट्रेड नेम के बारे में भी कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में। मोस्टली ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि मोनोक्रोटोफॉस का ट्रेड नेम क्या है, तो आपको क्या बताना है, नोवाक्रॉन है। ओके, तो इस तरह से हर एक जो आपके पास केमिकल रहता है, इंसेक्टिसाइड रहता है, उसका जो ट्रेड नेम है वो आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए, तो ये कैसे है आपके पास सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड है, यानी कि based on mode of entry, यानी किस तरह से वो एंटर करते हैं और किस तरह से वो प्लांट में ट्रेवल करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या आता है आपके पास, दूसरा कॉन्टैक्ट पॉइजन। नेक्स्ट जो कैटेगरी है आपके पास इंसेक्टिसाइड की, कॉन्टैक्ट पॉइजन है। अब देखिए सिस्टम में क्या था कि आपने जहाँ पर भी वो अप्लाई किए वहाँ से वो ट्रेवल होके पूरे प्लांट में चले जाएँगे, उसे क्या कहा आपने, सिस्टेमिक कहा। वहीं पर देखिए कॉन्टैक्ट की अगर हम बात करें, कॉन्टैक्ट क्या है, मतलब कि जहाँ पर आपने अप्लाई किया है पॉइजन जो है उसी स्थान पर रहता है और उस प्लांट पार्ट को जो है इंसेक्ट अगर खाने की कोशिश करता है वहाँ या वहाँ से जूस सक करने की कोशिश करता है तो वो जो है किल हो जाता है। बाकी अदर प्लांट पार्ट पे अगर वो फीड करे तो वो किल नहीं होगा, यानी कि जिस पॉइंट पे आपने उसको जो है एक तरह से डाला है उसी पॉइंट पर वो अपनी पॉइजनस एक्टिविटी शो करेगा, ठीक है, अपनी जहरीलापन जो है वहीं पर दिखाएगा। वहीं पर अगर देखा जाए तो कॉन्टैक्ट जब भी हम देखिए अप्लाई करें कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड को तो प्रॉपरली जो है पूरे प्लांट को ये कवर करना चाहिए, तभी जाके वो इफेक्ट करेगा वहाँ पर, ठीक है। देखिए the poison bring about death of the insect by the means of contact is called contact poison. वहीं पर देखिए दूसरा क्या है, ये तो हमने देखा कि प्लांट में वो किस तरह से रहता है। वहीं पर अगर देखा जाए तो जो कॉन्टैक्ट पॉइजन है, ठीक है, वो इंसेक्ट बॉडी में किस तरह से एक्ट करता है, तो उसकी अगर हम बात करें देखिए तो कॉन्टैक्ट पॉइजन क्या है कि जैसे सिस्टेमिक पॉइजन आपने देखा, यानी कि जो अगर इंसेक्ट उसे खाएगा तब जाके उसके सिस्टम में वो जाएगा और तब जाके उसे वो किल करेगा। बट कॉन्टैक्ट पॉइजन ऐसे पॉइजन रहते हैं कि अगर इंसेक्ट की बॉडी पर वो बाहर से भी अगर पड़ जाते हैं, यानी कि अगर देखिए आपने इंसेक्ट के ऊपर पॉइजन का छिड़काव किया, सिस्टेमिक का छिड़काव किया, अगर उसने उसे इंजेस्ट नहीं किया, खाया नहीं, तब वो किल नहीं होगा।
बट कॉन्टैक्ट पॉइजन ऐसे पॉइजन होते हैं अगर वो इंसेक्ट के स्किन के ऊपर लग जाए, ठीक है, इंसेक्ट के ऊपर लग जाए, उनके ऑर्गन के ऊपर लग जाए, तो वो उससे क्या कर देते हैं, डिग्रेड करना शुरू कर देते हैं और कॉन्टैक्ट से ही, मात्र छूने से ही इंसेक्टिसाइड के साथ उनकी मौत हो जाती है, ठीक है। When such chemical comes in contact with the pest, the, that penetrates through the body, ठीक है, ये क्या कर जाते हैं, उनके एपिडर्मल के थ्रू या उनके जो क्यूटिकल पाई जाती है, एपिडर्मिस पाई जाती है, उसके थ्रू जो है पेनिट्रेट कर जाते हैं उनकी बॉडी में, कॉन्टैक्ट के थ्रू ही पेनिट्रेट कर जाते हैं, उन्हें मुंह से खाने की जरूरत उन्हें नहीं रहती, ठीक है। तो इस तरह के जो पॉइजन है क्या कहलाते हैं, एक तरह से कॉन्टैक्ट पॉइजन कहलाते हैं, ठीक है। जो उनकी साइड्स रहती है सूचर्स के थ्रू वो एंटर कर सकते हैं, ट्रैकिया के थ्रू एंटर कर सकते हैं, जैसे कि मेलाथियन है, मोनोक्रोटोफॉस है, डाइजिनॉन है, थायोडन है, कार्बारिल है या बेगन है। जितने भी हमारे पास यहाँ पर इंसेक्टिसाइड दिए गए हैं ये किस तरह के रहते हैं, ये रहते हैं कॉन्टैक्ट टाइप के, यानी जैसे ही ये इंसेक्ट बॉडी के साथ टच होते हैं तो ये पेनिट्रेट होकर उनकी बॉडी के अंदर एंटर कर जाते हैं और उस तरह से फिर उन्हें किल करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या है आपके पास, स्टमक पॉइजन आता है नेक्स्ट आपके पास, यानी स्टमक पॉइजन यानी कि पेट तक इंसेक्ट के पहुंचना इनके लिए जरूरी रहता है, तब जाके ये क्या करेंगे, नुकसान करेंगे, ठीक है, तभी जाकर के जो है इंसेक्ट को ये किल करेंगे। Such chemical causes the death of insect only when the insect feed on the treated plant, यानी कि जब भी किसी ट्रीटेड प्लांट में आ क्या है, मतलब कि नॉर्मल प्लांट है, आपने उसको ट्रीट किया है, उस पर इंसेक्टिसाइड डाला है और उसको जब प्लांट, उसी प्लांट के पार्ट को जब इंसेक्ट खाता है तो उसके वो स्टमक में चला जाता है और स्टमक से वो रिएक्शन उसका शुरू करता है। तो इस तरह के जो पॉइजन है स्टमक पॉइजन कहलाते हैं, यानी कि जिनका खाना जरूरी रहता है इंसेक्ट्स के लिए, ठीक है, इनहेल करना जरूरी रहता है किस तरह से, फूड के रूप में। This poison act on digestive system, simply बात है, जैसे ही ये क्या करेंगे, इंजेस्ट करेंगे तो डाइजेस्टिव सिस्टम पर ये एक्ट करते हैं और इनडाइजेशन जैसी वहां पर प्रॉब्लम लाते हैं, ठीक है। इंसेक्ट में क्या होगा, पाचन तंत्र सही से वर्क नहीं करेगा और वैसे ही क्या हो जाएगा, वो एनर्जी सोर्स उसके लिए नहीं रहेगा और वो इंसेक्ट मर जाएगा, ठीक है। मेनली अगर देखें तो जो च्यूइंग टाइप पेस्ट रहते हैं, इंसेक्ट रहते हैं, जैसे कि कौन से हैं, हिपेटाक्लोर नामक जो क्या है हमारे पास इंसेक्टिसाइड है, ठीक है, एंडोसल्फान है, क्लोरडेन है, डीडीटी है, एल्ड्रिन है, क्विनालफॉस है। ये किस तरह के हमारे पास स्टमक पॉइजन है, यानी कि जो हमारे पास कैसे च्यूइंग टाइप इंसेक्ट रहते हैं, ठीक है, यानी कि जो चबा करके खाना खाते हैं, जैसे कि ग्रास हॉपर है, ठीक है, तो उस तरह के जो च्यूइंग टाइप जिनमें माउथ पार्ट पाया जाता है और च्यूइंग टाइप जो इंसेक्ट रहते हैं जो चबा करके फूड को खाते हैं, तो उनके लिए जो है ये पॉइजन कैसे रहते हैं, ज्यादा सही रहते हैं उनके कंट्रोल के लिए, ठीक है, कौन से, स्टमक पॉइजन। नेक्स्ट देखिए अगले हमारे पास आते हैं फ्यूमिगेंट्स। देखिए फ्यूमिगेंट जो अभी तक हमने पॉइजन देखे तो ये कैसे हैं, मोस्टली लिक्विड फॉर्म में अप्लाई किए जाते हैं। फ्यूमिगेंट की अगर बात करें तो ऐसे भी हमारे पास कुछ इंसेक्टिसाइड रहते हैं, ऐसे भी कुछ पॉइजन्स रहते हैं जो किस तरह के होते हैं, एक तरह से फ्यूमिगेटरी टाइप के होते हैं, यानी उनमें से क्या रिलीज होती है, फ्यूम्स। जैसे आप जानते हैं परफ्यूम, परफ्यूम आप लगाते हैं, सेंट्स लगाते हैं, तो क्या है उनमें से क्या रिलीज होती है, फ्यूम्स रिलीज होती है, यानी एक तरह से गैसियस फॉर्म में कुछ पार्टिकल रिलीज होते हैं जो कि क्या देते हैं, एक तरह से खुशबू देते हैं। तो वैसे इंसेक्टिसाइड्स भी कुछ इस तरह के होते हैं, वो कैसे हो सकते हैं, सॉलिड फॉर्म में हो सकते हैं या कोई वो लिक्विड फॉर्म में भी हो सकते हैं। मोस्टली सॉलिड फॉर्म में या गोलियों में होते हैं, बेड्स में होते हैं, दानों में होते हैं, जिनको अगर खुली हवा के कॉन्टेक्ट में रखा जाए तो धीरे धीरे उनमें से गैसेज रिलीज होती हैं, फ्यूम्स जो हैं उनमें से रिलीज होती हैं। जैसे कि फलों को पकाने के लिए देखिए कैल्शियम कार्बाइड जो यूज किया जाता था जब, बट अब जो है उसे बैन किया गया है, तो उसमें से भी क्या है, एस्टिलीन गैस उसमें से रिलीज होती है। वैसे ही अगर आपने देखा होगा जैसे जो इंसेक्टिसाइड है हमारे पास कौन कौन से, जिंक फॉस्फाइड हो गया, ठीक है, साथ ही साथ हमारे पास कौन से रहते हैं, जिंक फॉस्फाइड हो गया, साथ ही साथ जो हमारे पास एल्यूमिनियम फॉस्फाइड है। तो ये जो फ्यूमिगेटरी इंसेक्टिसाइड इन्हें कहा जाता है, इनकी जो गोलियां होती हैं उनमें से अगर उनको हवा के कॉन्टेक्ट में रखा जाए, ठीक है, या ओपन एनवायरनमेंट पर रखा जाए तो उनमें से फ्यूम्स रिलीज होते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, फ्यूमिगेंट्स जो हैं वो कहलाते हैं, ठीक है। Such chemical enter in gaseous form, अगर फ्यूमिगेंट्स है, गैसेस है, तो किसको इफेक्ट करेंगे, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये इफेक्ट करेंगे, जो ट्रैकियाज होंगे, जो लंग्स होंगे, उनको जो है ये इफेक्ट करते हैं। ओके, वहीं पर अगर देखा जाए तो it is use to control all type of insect irrespective of feeding habit. यहीं पर अगर देखा जाए तो हर एक तरह के जो इंसेक्ट है उनको कंट्रोल करने के लिए इनको इस्तेमाल में लाया जाएगा। यहाँ पर किसी भी तरह की फीडिंग हैबिट की हमें जरूरत नहीं रहती। यानी कि जैसे कि हम अभी देखा कि जो कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है उनको और जो स्टमक इंसेक्टिसाइड है, ठीक है, उनको जो है फीड करके खाना जरूरी रहता है इंसेक्ट के लिए, तब जाके वो किल होता है। बट फ्यूमिगेंट की अगर हम बात करें तो रेस्पिरेटरी पॉइजन है, तो इसको ईट करना जरूरी नहीं है, सिर्फ रेस्पिरेशन के थ्रू ही इससे निकले हुए फ्यूम अगर बॉडी में एंटर करते हैं इंसेक्ट की, तभी जाकर वो किल हो जाता है। जैसे कि एल्यूमिनियम फॉस्फाइड है, जिंक फॉस्फाइड। ओके, तो ये क्या रहते हैं हमारे पास, फ्यूमिगेटरी कंपाउंड रहते हैं, फ्यूमिगेंट इंसेक्टिसाइड रहते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या दिया गया है आपके पास, types of insecticide based on generation. अब देखिए हमारे पास क्या है, जनरेशन के बेस्ड पर इंसेक्टिसाइड दिए गए। जनरेशन के बेस पर जैसे कि first generation insecticide, second generation insecticide, इस तरह से, यानी कि जो सबसे पहले कौन से इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल किए जाते थे, उसके बाद जो है कौन कौन से इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल किए जाने लगे, उसके बाद जो है कौन से इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल किए जाने लगे, तो उस बेसिस पर जो है हमारे पास इंसेक्ट की अलग अलग इंसेक्टिसाइड्स की अलग अलग कैटेगरी। देखिए सबसे पहले अगर बात करें तो जो फर्स्ट जनरेशन इंसेक्टिसाइड किसे कहा जाता है, एक तरह से जो इनऑर्गेनिक्स और जो बोटेनिकल्स है उन्हें कहा जाता है फर्स्ट जनरेशन। देखिए ये भी एग्जाम्स में आपसे पूछे जाते हैं, ध्यान रखना है। जो आपके अभी भी देखिए बीओए का एग्जाम हुआ, ठीक है, बिहार के बीओए एग्जाम हुआ, तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। मोस्टली एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरेशन ऑफ इंसेक्टिसाइड, ठीक है। तो याद रखना है, देखिए आपने जो बोटेनिकल्स और इनऑर्गेनिक्स है इन्हें क्या कहा जाता है, फर्स्ट जनरेशन इंसेक्टिसाइड कहा जाता है। वहीं पर अगर हम बात करें जो सिंथेटिक्स ऑर्गेनिक्स हैं, ठीक है, इस तरह के जो इंसेक्टिसाइड है, कौन से, जो सिंथेटिक इंसेक्टिसाइड और जो ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड है उन्हें कहा जाता है सेकंड जनरेशन इंसेक्टिसाइड। ओके, थर्ड जनरेशन इंसेक्टिसाइड की बात करें तो chemical used for control reproduction, यानी कि वो क्या करते हैं, एक तरह से इंसेक्ट को किस तरह से रोकते हैं, उनकी ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को एक तरह से क्या कर देते हैं, वो रोक देते हैं, जिसके कारण उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज नहीं हो पाएगी और वो ज्यादा हार्मफुल जो है एक तरह से पॉपुलेशन नहीं बना पाएंगे। क्योंकि हम जानते हैं कि कोई भी इंसेक्टिसाइड, सॉरी, कोई भी जो इंसेक्ट रहते हैं वो कब हार्मफुल रहते हैं, जब वो थ्रेशोल्ड लेवल को क्या कर देते हैं, पार कर लेते हैं, यानी कि जिसे क्या कहा जाता है, ईटीएल कहा जाता है। ओके, क्या कहलाता है, ईटीएल, यानी कि इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल, यानी कि इंसेक्ट पॉपुलेशन का वो लेवल जो कि नुकसान पहुंचाना शुरू करता है और जिसको जहां पर हमें क्या पड़ जाती है, एक तरह से जरूरत पड़ जाती है कंट्रोल करने की इंसेक्ट को। ओके, तो वही जो ईटीएल लेवल है वहां तक जो है ये पहुंचने नहीं देते, कौन से, जो थर्ड जनरेशन केमिकल्स रहते हैं, ठीक है। और इन्हें क्या कहा जाता है, एक तरह से इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर्स भी इन्हें कहा जाएगा। तो याद रखना है जो इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर्स है, जुवेनाइल हार्मोन हो गया, मोल्टिंग हार्मोन हो गया, थर्ड जनरेशन इंसेक्टिसाइड के अंडर आते हैं, आपने ध्यान रखना है। ओके, यही third generation insecticide juvenile hormone वाला क्वेश्चन जो है आपसे एग्जाम में, बीओए के एग्जाम में भी पूछा गया, ठीक है। देखिए नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या दिया गया है, फोर्थ जनरेशन इंसेक्टिसाइड। जो सिंथेटिक पायरिथ्रॉइड्स हैं देखिए उन्हें क्या कहा गया, फोर्थ जनरेशन इंसेक्टिसाइड में जो है उन्हें रखा गया है। फिफ्थ जनरेशन में अगर देखा जाए तो अल्फा मेथ्रिन है, फिनोप्रोथेरिन है हमारे पास, ठीक है, बाइफेथ्रिन है, वहीं पर फ्लूवावेलिनिट है, इथोफेप्रॉन है, ठीक है, वहीं पर नियोनिकोटिनॉइड्स है। ये जितने भी हमारे पास यहाँ पर इंसेक्टिसाइड दिए गए हैं इन्हें कहा जाता है फिफ्थ जनरेशन इंसेक्टिसाइड। ओके, तो ये आपके क्लासिफिकेशन थी किसके बेसिस पर, इंसेक्टिसाइड जनरेशन के बेसिस पर। ओके, ठीक है, तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहता है ये क्लासिफिकेशन, ठीक है, जो जनरेशन बेस्ड क्लासिफिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको जो है सही से जो है इसको याद कर लेना है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट आपके पास है मोड ऑफ एक्शन के बेसिस पर अगर हम बात करें, ठीक है, मोड ऑफ एक्शन के बेसिस पर अगर बात करें तो कौन-कौन से देखिए हमारे पास, यानी कि किस जगह पर वो क्या करते हैं, एक तरह से एक्ट करते हैं, ठीक है। फिजिकल पॉइजन के रूप में वो काम करते हैं, स्टमक पॉइजन के रूप में वो काम करते हैं, रेस्पिरेटरी पॉइजन के रूप में वो काम करते हैं, तो उसके बेसिस पर हमारे पास अलग-अलग यहाँ पर क्लासेस हैं। ठीक है, सबसे पहले कौन सा है, फिजिकल पॉइजन की अगर बात करें तो फिजिकल पॉइजन की अगर देखिए बात करते हैं, they kill insect by causing physical harm to them, यानी कि उनके जो फिजिकल हार्म उनको पर पहुंचाता है, या तो उनकी जो एपिडर्मिस है उसको वो क्या करेगा, डिग्रेड करेगा, क्यूटिकल को डिग्रेड करेगा, या उनके किसी ऑर्गन को पैरालाइज कर देगा, तो वो क्या कहलाते हैं, फिजिकल पॉइजन कहलाते हैं। Example heavy oils, tar oils and other substances that induce death through asphyxiation, ठीक है, तो यानी कि जो फिजिकल किसी भी फिजिकल ऑर्गन को या जो इंसेक्ट रहते हैं उसके किसी भी ऑर्गन को क्या करते हैं, फिजिकली डैमेज करते हैं, इस तरह के पॉइजन क्या कहलाते हैं, फिजिकल पॉइजन।
नेक्स्ट देखिए प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन आपके पास है, ठीक है। प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन भी क्या रहते हैं, एक तरह के टॉक्सिकेंट रहते हैं, एक तरह के केमिकल्स रहते हैं जो कि क्या करते हैं, प्रोटीन प्रेसिपिटेशन हो गया, particularly the destruction of cellular protoplasm. Protoplasm किसका पार्ट रहता है, सेल का, यानी कि जो सेल में लिविंग पार्ट रहता है, सेल में जो भी ऑर्गेनिज्म पाई जाती हैं या जो लिक्विड जो प्लाज्मा पाया जाता है, तो कंबाइनली उसे क्या कहा जाता है, प्रोटोप्लाज्म। अब हम जानते हैं सेल ही क्या है, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है, ठीक है। तो वहीं पर अगर डायरेक्ट प्रोटोप्लाज्म पर अगर कोई पॉइजन एक्ट करता है, डायरेक्ट प्रोटोप्लाज्म को अगर रिड्यूस करता है, तो वो क्या कहलाएगा आपका, प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन कहलाएगा। और जैसे ही वो वहां पर एक्ट करेगा तो सेल लेवल पे अगर वो हार्म कर रहा है तो यानी कि वो क्या कर देगा, डेथ कर देगा इंसेक्ट की। तो जैसे आपके पास आर्सेनिकल जो भी कंपाउंड है आपके पास, ठीक है, प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन के अंडर आते हैं। अब देखिए नर्व पॉइजन आपके पास दिए गए हैं, यानी कि जो नर्वस सिस्टम पर जो है, यानी कि जो तंत्रिका सिस्टम चलता है, ठीक है, जो तंत्रिका तंत्र चलता है, नर्वस सिस्टम चलता है, सेंसरी सिस्टम जिसे हम कहेंगे, उस पर जो है डायरेक्ट एक्ट करता है। और जब ये सेंसरी सिस्टम पर एक्ट करते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, इंसेक्ट एक तरह से पैरालाइज हो जाते हैं। ओके, तो जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं क्या है, chemicals that impede cellular respiration such as hydrogen cyanide, जैसे HCN है, आप देखते हैं HCN जो केमिकल है क्या करता है कॉज, एक तरह से ये भी एक तरह का कौन सा है, नर्व पॉइजन है। वहीं पर कार्बामेट की अगर बात करें, ऑर्गेनोफॉस्फोरस और जो कार्बामेट कंपाउंड है वो भी बहुत सारे ऐसे हमारे पास रहते हैं जो क्या करते हैं, एज अ नर्व पॉइजन जो है वो एक्ट करते हैं, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है इस चीज का। तो अलग अलग देखिए हमारे पास यहाँ पर कैटेगरी है, फिजिकल पॉइजन है, प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन है, नर्व पॉइजन है। ओके, नेक्स्ट देखिए काइटिन इनहिबिटर। अब आप जानते हैं जो कि क्यूटिकल बनी होती है इंसेक्ट की, जो क्यूटिकल है उस किससे बनी होती है, काइटिन प्रोटीन से बनी होती है, ठीक है। वहीं पर देखिए क्यूटिकल क्या करती है, इंसेक्ट को प्रिवेंट करने की एक तरह से क्या रहती है, वो लेयर जो है, जो बॉडी लेयर है, बॉडी को स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है, एक तरह से उन्हें प्रिजर्वेशन प्रोवाइड करती है। वहीं पर देखा जाए तो जो उनके अंदर मॉइस्चर प्रिजर्वेशन हो गया, फैट का प्रिजर्वेशन हो गया, उसको बचा करके रखती है, ठीक है। और उसके सारे जो ऑर्गन्स रहते हैं उनको होल्ड करके रखती है, जो क्या रहती है, क्यूटिकल रहती है। वहीं पर देखिए क्यूटिकल किससे बनी होती है, काइटिन से बनी होती है, काइटिन प्रोटीन से बनी होती है, यानी कि काइटिन इनहिबिटर, यानी कि काइटिन बनना बंद हो जाएगा, काइटिन का जो एक तरह से डिग्रेड होना शुरू हो जाएगा, यानी कि जो उनकी क्यूटिकल रहेगी वो डिग्रेड होना शुरू हो जाएगी, जिससे जो है क्यूटिकल फॉर्मेशन प्रॉपरली नहीं हो पाएगी, यानी कि इंसेक्ट की बॉडी की जो ग्रोथ है, डेवलपमेंट है, वो नहीं हो पाएगी, यानी कि एक तरह से जो लास्ट अगर रिजल्ट हम इसका देखें तो क्या हो जाएगा, जो इंसेक्ट है वो किल हो जाएंगे। इसमें देखिए हमारे पास कौन सा आता है, न्यूवेल्यूरॉन हो गया, डाइफ्लूबेंज्यूरॉन हो गया, ठीक है, लूफेन्यूरॉन हो गया, ब्यूफ्रोजेन हो गया, ये सारे के सारे किस चीज के एग्जाम्पल है आपके पास, काइटिन इनहिबिटर के रूप में जो है ये कार्य करते हैं। जनरल पॉइजन की अगर देखिए बात करें, जो सामान्य रूप में जहर हो गए एक तरह से, यानी कि जो जहरीले होंगे किसी भी तरह से क्या करते हैं वो इन्फेक्ट करते हैं इंसेक्ट को।
These compound cause neurotoxic symptom, ये भी ज्यादातर जो है नर्व सिस्टम पर और न्यूरोटॉक्सिक सिम्टम ये देते हैं, पैरालिसिस कॉज कर देते हैं, ठीक है, या डायरेक्ट जो है डेथ कॉज कर देते हैं। And do not fit into any of the other categories. Mostly अगर देखा जाए तो प्रॉपरली जो है ये किसी कैटेगरी में हम इन्हें नहीं रख सकते, प्रॉपर इन्हें नर्व पॉइजन भी नहीं कहा जा सकता, स्टमक पॉइजन भी नहीं कहा जा सकता, यानी कि ये अलग-अलग इंसेक्ट में अलग तरीके से क्या करेंगे, एक्ट करेंगे, यानी कि किसी पर्टिकुलर इंसेक्ट में ये पर्टिकुलर इफेक्ट नहीं करते हैं। ये क्या रहते हैं, एक तरह से पॉइजनस सब्सटेंस रहते हैं जो कि अलग-अलग एक्टिविटी के थ्रू, अलग-अलग रिएक्शंस के थ्रू क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को किल करते हैं। जैसे हमारे पास कौन सा है, क्लोरडेन है, ठीक है, टॉक्साफिन है और एल्ड्रिन है। ये जो इंसेक्टिसाइड है जनरल पॉइजन की कैटेगरी में जो है इन्हें रखा गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए आपके पास दिया गया है classification of insecticide based on toxicity. अब देखिए टॉक्सिसिटी के बेस पर, यानी कि कौन सा इंसेक्टिसाइड कितना जहरीला है उसके बेस पर आपके पास यहाँ पर क्लासिफिकेशन दी गई है, कौन सा इंसेक्टिसाइड कितना टॉक्सिक रहता है। क्लासिफिकेशन की अगर देखिए बात करें तो medium lethal dose by the oral route acute toxicity उसे कहा जाएगा, ठीक है। देखिए टॉक्सिसिटी में आपके पास कौन कौन से हैं, एक तो एक्यूट टॉक्सिसिटी देखिए यहाँ पर आपके पास दिया गया है, डर्मल टॉक्सिसिटी आपके पास दिया गया है, ओके। तो ये क्या है, अलग अलग टॉक्सिसिटी के लेवल रहते हैं आपके पास। वहीं पर अगर हम देखिए बात करें टॉक्सिसिटी में तो कुछ जो हमारे पास कैसे रहते हैं, एक्सट्रीमली टॉक्सिक रहते हैं, कुछ हाईली टॉक्सिक रहते हैं, कुछ मॉडरेटली टॉक्सिक रहते हैं, कुछ स्लाइटली टॉक्सिक रहते हैं। इस तरह से हमारे पास क्या है, अलग अलग कैटेगरीज दी गई है। देखिए बात करें अगर हम एक्सट्रीमली टॉक्सिक के, तो एक्सट्रीमली टॉक्सिक किस तरह के रहते हैं, मोस्टली अगर देखा जाए तो ये जो है एक्यूट टॉक्सिटी, टॉक्सिसिटी कॉज करते हैं। अगर इनकी लीथल डोज की बात करें, यानी कि जो लीथल डोज है जिसे हम एल डी फिफ्टी के नाम से भी जाना जाते हैं, यानी कि वो पॉपुलेशन, ठीक है, यानी कि वो डोज या वो कंसंट्रेशन इंसेक्टिसाइड की जो कि फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन को किल करने के लिए क्या रहती है, सफिशिएंट होती है, उसे क्या कहा जाता है, एल डी फिफ्टी डोज उसे कहा जाता है। तो वहीं पर अगर देखें तो वन टू फिफ्टी यानी एक एम जी से लेकर फिफ्टी एम जी पर के जी क्या करता है ये हार्मफुल जो है ये इंसेक्टिसाइड रहता है। तो एक्सट्रीमली टॉक्सिक, देखिए एक एम जी भी अगर ये क्या करता है इंसेक्ट को अगर इससे क्या कर लेता है, कंज्यूम कर लेता है, इतना कम अमाउंट भी, लो अमाउंट में भी इसे कंज्यूम करता है, तब भी वो उसके लिए टॉक्सिक रहता है, इसलिए इसे एक्सट्रीमली टॉक्सिक कहा जाता है। वहीं पर अगर देखें डर्मल रूट से अगर बात करें हम, ठीक है, डर्मल रूट की अगर बात करें, यानी कि अगर हम स्किन के थ्रू यानी कॉन्टैक्ट पॉइजन के रूप में अगर एक्सट्रीमली टॉक्सिक पॉइजन का इस्तेमाल करते हैं तो लगभग एक से लेकर के दो सौ एम जी तक वो वेरी करता है। लीथल डोज क्या हो जाती है, थोड़ी इंक्रीज यहाँ पर हो जाती है, यानी कि जो स्किन के थ्रू ये थोड़ा ज्यादा डोज इसकी जरूरत रहती है। वहीं पर अगर देखिए कलर की बात करें तो जो पैकेट आपने देखे होंगे वहां पर अलग-अलग कलर के जो है क्या लगे रहते हैं, सिंबल लगे रहते हैं। नेक्स्ट आपको पिक्चर के माध्यम से बता दिया जाएगा, ठीक है। तो जो इसमें ब्राइट रेड कलर का सिंबल जो है आपको देखने को मिलेगा, इस तरह का क्या लगा रहता है, एक तरह से ठीक है, आपको मिलेगा। और यहाँ पर जो है क्या है, कलर यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। ब्राइट रेड कलर जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यानी कि वो इंसेक्टिसाइड कैसा है, हाईली यानी कि एक्सट्रीमली टॉक्सिक है, वो ध्यान रखना किस तरह का है, एक्सट्रीमली टॉक्सिक है। Poison in red skull and cross bones, mostly अगर आपने देखा होगा तो मोस्टली जो है इसमें क्या है, रेड कलर का एक तरह से जो ट्रायंगल होता है, ठीक है, रेड कलर का ट्रायंगल रहता है, और वहीं पर कई बार जो है आपको एक तरह से जो एक खोपड़ी रहती है और उसमें हड्डियाँ इस तरह से लगी रहती है, यानी कि जो कि डेंजर का सिंबल रहता है हमेशा, जिससे आप जानते हैं, ठीक है, खोपड़ी होती है और वहां पर कुछ हड्डियां लगी रहती है क्रॉस सेक्शन में, तो इस तरह का सिंबल भी आपको रेड कलर में देखने को मिलेगा इन तरह के पैकेट्स में, ठीक है, किसके, जो एक्सट्रीमली टॉक्सिक केमिकल्स रहेंगे। वहीं पर देखिए नेक्स्ट कैटेगरी आपके पास आती है हाईली टॉक्सिक। हाईली टॉक्सिक की अगर बात करें देखिए तो इनकी जो डोज है देखिए यहाँ पर इंक्रीज होगी, यानी कि यहाँ पर एक्सट्रीमली टॉक्सिक सिर्फ एक एमजी में भी बहुत ज्यादा नुकसान कर रहे थे। हाईली की अगर बात करें जो लगभग 50 एमजी से ऊपर के, यानी कि 51 एमजी टू 500 एमजी इतनी जो है इनकी लीथल डोज रहती है। अगर इनको क्या करें, अगर हम ओरल रूट से, अगर हम मुंह द्वारा अगर ये इंजेस्ट किए जाएं तो तब जाके जो है इनकी डोज जो है 50 टू 500 रहेगी। वहीं पर अगर देखें, अगर इनको हम बाहर से अप्लाई करें यानी एज ए कॉन्टैक्ट पॉइजन इस्तेमाल करें तो 201 से लेकर के 2000 तक, ठीक है, 2000 तक जो है इनकी क्या रहेगी, रेंज रहेगी कंसंट्रेशन। ब्राइट येलो जो है आपके जो है इसके ऊपर टैग लगा हुआ मिलेगा ब्राइट येलो कलर का। वहीं पर क्या है, ये भी पॉइजनस रहते हैं, हाईली टॉक्सिक रहते हैं। वहीं पर देखा जाए नेक्स्ट आपके पास जो कैटेगरी है मॉडरेटली टॉक्सिक कैटेगरी है। इसमें अगर बात करें देखिए यहाँ पर जो है अगर ओरली भी ये कंज्यूम होता है, अगर ये एक एम जी कंज्यूम होता है, पचास एम जी कंज्यूम होता है, तब ये इफेक्ट नहीं करता। बट अगर ये 501 से लेकर के 5000 एम जी तक जो है ये कंज्यूम कर लेता है इंसेक्ट, तब जाके ये क्या रहते हैं, ज़्यादा हार्मफुल रहते हैं, लीथल डोज जो है इनकी ये रहती है। वहीं पर जो है अगर कॉन्टैक्ट की बात करें तो 2001 से लेकर के 20,000 तक जो है इनकी क्या रहती है, एक तरह से लीथल डोज रहती है डर्मल टॉक्सिसिटी अगर कॉज करनी है, ठीक है, यानी कि अगर स्किन के थ्रू या कॉन्टैक्ट पॉइजन के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं। ब्राइट ब्लू जो है आपको इसमें क्या मिलेगा, एक तरह से लिखा हुआ मिलेगा, और साथ ही में देखा जाए तो इसमें डेंजर लिखा हुआ रहता है। स्लाइटली टॉक्सिक की अगर देखिए बात करें तो मोर देन 5000 जो है इनकी क्या रहती है, एक तरह से लीथल डोज जो है रहती है, कंसंट्रेशन रहती है। और मोर देन 20,000 जो है अगर हम बात करें कॉन्टैक्ट पॉइजन के रूप में, तब ये इसकी जो डोज है मोर देन 20,000 एम जी जो है पर केजी होनी चाहिए। ब्राइट ग्रीन जो है आपको इसमें मिलेगा और कॉशन जो है इसमें लिखी हुई मिलेगी, यानी कि सावधानियां इसमें लिखी हुई मिलेंगी कि आपने इसको कंज्यूम नहीं करना है। अगर कंज्यूम आप कर लेते हैं तो आपको जो है यहाँ पर कुछ सिम्टम दिख जाएंगे, जैसे कि वोमिटिंग होना हो गया या चक्कर आना हो गया, तो इस तरह के आपको सिम्टम दिख जाएंगे। बस इसमें सावधानी बरतने की जरूरत आपको रहती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये है आपके पास, ठीक है, यहाँ से आप इजीली समझ जाएंगे कि कौन सा आपका स्लाइटली टॉक्सिक किस तरह के हैं, ठीक है, एक्सट्रीमली टॉक्सिक जो है वो किस तरह के रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो दिया गया है आपके पास सिंबल की अगर बात करें देखिए तो जो आपके पास कौन सा है, एक्सट्रीमली जो टॉक्सिक है, एक्सट्रीमली टॉक्सिक में आपको इस तरह का देखिए सिंबल देखने को मिलेगा, रेड कलर का सिंबल जो है आपको देखने को मिलेगा।
ओके, वहीं पर अगर देखिए आपके पास दो हाईली टॉक्सिक है, हाईली टॉक्सिक में हमने देखा कि किस तरह का येलो कलर का आपको सिंबल देखने को मिलेगा। ये देखिए ब्राइट ब्लू कलर का जो है मॉडरेटली टॉक्सिक में मिलेगा और जो ब्राइट ग्रीन कलर का जो है स्लाइटली टॉक्सिक में आपको मिलेगा। और ये जो है हमने इसके बारे में पहले डिस्कस कर लिया है, जो उनकी क्या रहती है, डोजेज रहती है। बात करें देखिए जो ब्राइट रेड यानी कि जो एक्सट्रीमली टॉक्सिक वाले जो आपके पास इंसेक्टिसाइड रहते हैं, कौन कौन से हैं, नुवाक्रोन यानी मोनोक्रोटोफॉस है, ठीक है, जिंक फॉस्फाइड है, इथाइल मरकरी एसीटेट है, तो ये कैसे हैं, एक्सट्रीमली टॉक्सिक है। वहीं पर क्विनालफॉस की बात करें, कार्बारिल की बात करें तो ये कैसे हैं, हाईली टॉक्सिक केमिकल सब्सटेंसेस रहते हैं। थायरम हो गया, ठीक है, वहीं पर जैसे हमारे पास, ठीक है, थिरम फंजीसाइड है, मेलाथियन है, वहीं पर ग्लाइफोसेट जैसे हमारे पास क्या रहते हैं, एक तरह से वीडीसाइड है। तो ये जो वीडीसाइड हमारे पास है ये, और साथ साथ फंजीसाइड थीरम है, मेलाथियन इंसेक्टिसाइड है, तो ये जो केमिकल्स हैं किस तरह के हैं, मॉडरेटली टॉक्सिक ये केमिकल्स हैं। वहीं पर देखिए एजेडिरेक्टिन है हमारे पास इंसेक्टिसाइड, वहीं पर बात करें हम मैंकोजेब की, तो ये जो मैंकोजेब है क्या है, फंजीसाइड है, तो ये कैसा है आपके पास, स्लाइटली टॉक्सिक जो है ये फंजीसाइड रहते हैं। ओके, तो इस तरह से अलग-अलग कैटेगरीज जो है आपके पास पॉइजन्स की रहती हैं जो कि प्लांट प्रोटेक्शन केमिकल्स के अंडर में आते हैं। नेक्स्ट देखिए insecticides and their trade name की अगर बात करें हम, देखिए ऑर्गेनोक्लोरिन में अगर हम देखें तो मोस्टली अगर देखा जाए तो डिकोफॉल और एंडोसल्फान मोस्ट कॉमन हमारे पास क्या है, ऑर्गेनोक्लोरिन इंसेक्टिसाइड्स रहते हैं। अगर बात करें देखिए डिकोफॉल की, ठीक है, क्या है डिकोफॉल, माइटीसाइड है, माइट्स को किल करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, कैल्थेन के नाम से आपको ये मार्केट में मिलता है। वहीं पर थायोडिन के नाम से जो है एंडोसल्फान मोस्टली जो है मार्केट में अवेलेबल आपके लिए रहता है। देखिए ट्रेड नेम की अगर हम बात करें तो एक तो आपके पास क्या रहता है, केमिकल नेम रहता है, यानी कि जो उसका सॉल्ट कौन सा पाया जा रहा है, एक्टिव इंग्रेडिएंट जो है जिसे हम कहेंगे सॉल्ट कौन सा पाया जा रहा है, वो तो आपका क्या रहता है, केमिकल उसके अंदर रहता है। वहीं पर ट्रेड नेम यानी कि किस नाम से वो मार्केट में मिलता है वो क्या कहलाता है, उसका ट्रेड नेम कहलाता है। ओके, यानी अगर किसानों को अगर आप पूछे तो उनको जो है ट्रेड नेम का पता रहता है इंसेक्टिसाइड के, बट जो सॉल्ट है उसका पता काफी कम रहता है। ओके, वहीं पर अगर कई बार देखिए किसानों को दे दिया जाए, अगर एक ही ट्रेड नेम से दो इंसेक्ट, सॉरी ठीक है, जो एक ही जो इंसेक्टिसाइड है वो दो से ज्यादा या दस बारह इतनी अलग-अलग कंपनी जो है अपना जो केमिकल है वो अलग-अलग ट्रेड नेम से जो है रिलीज करती है। बट ये देखा जाए तो मोस्ट कॉमनली आपको इन ट्रेड नेम में जो है अवेलेबल रहती है, जो हाईली ऑथेंटिकेटेड जो है रहता है। ओके, वहीं पर अगर देखा जाए एसीफेट है नेक्स्ट हमारे पास, कैसा है ये, ऑर्गेनोफॉस्फेट ग्रुप के अंदर आता है, एस्टेफ के नाम से, ऑर्थीन और टारथीन के नाम से देखिए आपको ये मिलेगा मार्केट में। क्लोरोपायरीफॉस 20 ईसी की अगर बात करें हम, ठीक है, तो डर्सबैन के नाम से जो है क्लोरोपायरीफॉस 20 ईसी का आपको मिलेगा। ओके, डाइमिथोएट की बात करें 30 ईसी के केमिकल की तो रोगर के नाम से आपको देखिए डाइमिथोएट मिलता है। डाइक्लोरवॉस 76 ईसी जो है आपको न्यूवान या पेवोना के नाम से, वेपोना के नाम से मिलता है। इथियन 50 ईसी की बात करें तो फॉस्माइट के नाम से मिलता है। देखिए फिनाइट्रोथिन की बात करें, ठीक है, फिनाइट्रोथियोन 50 ईसी जो है आपको सुमिथियोन के नाम से मिलेगा। तो इस तरह से देखिए अलग अलग क्या है आपके पास यहाँ पर अलग अलग इसके ट्रेड नेम है, एक ट्रेड नेम हो सकता है या अलग अलग जो कंपनीज है, देखिए प्राइवेट कंपनीज है, अलग अलग इंसेक्टिसाइड मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनीज है, तो वो अपने अलग अलग नामों से जो है इनको बेचते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ऑर्गेनोफॉस्फेट में आपके पास कौन से हैं, मोनोक्रोटोफॉस की अगर बात करें, ठीक है, मोनोक्रोटोफॉस किस नाम से मिलता है, मोस्ट कॉमन जो है नुवाक्रॉन के नाम से जो है आपको ये मिलेगा। मेलाथियोन की अगर बात करें तो साइथियोन और हिलथियोन के नाम से जो है आपको मार्केट में मिलेगा। मिथाइल पैराथियोन की बात करें तो मेटासिड के नाम से आपको जो है ये मिलता है। वहीं पर देखिए ऑक्सीडेमेटन मिथाइल की अगर बात करें जो कि मोस्ट इफेक्टिव किसके लिए रहता है, एफिड को कंट्रोल करने के लिए ऑक्सीडेमेटन मिथाइल जो कि आपको मार्केट में मेटासिस्टॉक्स के नाम से मिलता है, ये भी ध्यान में रखना है आपने। ओके, फोरेट देखिए, फोरेट टेन जी, जी का क्या मतलब है यहाँ पर ग्रेन्यूल, ईसी का क्या मतलब है यहाँ पर एमएलसी फाइव कंसंट्रेट, तो ये आपके पास पता होना चाहिए क्या है, फॉर्मुलेशन रहते हैं। ओके, जो फोरेट है टेन ग्रेन्यूल, ठीक है, तो किसमें मिलता है, थाइमेल के नाम से आपको ये मिलेगा। फॉस्फामिडोन की अगर बात करें तो जो फॉस्फामिडोन है डाईमैक्रोन के नाम से जो है मार्केट में आपको अवेलेबल रहता है, ठीक है। फॉसलेन की देखिए अगर हम बात करें तो जोलोन के नाम से जो है मार्केट में आपको मिलेगा ये। प्रोफेनोफॉस की बात करें तो क्यूराक्रॉन के नाम से आपको मिलता है। ट्राइएजोफॉस देखिए आपको जो है हॉस्टेलोथियोन के नाम से मिलता है, ठीक है, हॉस्टथियोन के नाम से मिलता है, सॉरी। क्विनॉलफॉस के अगर आप देखें तो एकालक्स के नाम से आपको ये मिलेगा। ओके, नेक्स्ट देखिए कार्बामेट ग्रुप की अगर बात करें तो एलडी कार्ब जो आपके पास सीजी देखिए यहाँ पर आया, सीजी क्या रहता है आपके पास, कंसंट्रेटेड ग्रेन्यूल्स, ठीक है, किस तरह से टेमिक के नाम से देखिए आपको ये मार्केट में मिलता है। कार्बोफ्यूरॉन जो है फ्यूराडन के नाम से आपको मिलता है मार्केट में। वहीं पर देखिए बात करें हम कार्बारिल की तो सेविन, ठीक है, कार्बारिल किसके नाम से मिलता है, सेविन के नाम से जो है आपको ये मिलेगा। वहीं पर देखिए हम नेक्स्ट बात करते हैं किसकी, मिथोमिल की। मिथोमिल जो है आपको लेनेट के नाम से मिलता है। वहीं पर देखिए प्रोपक्सर की बात करें वन परसेंट एरोसोल की, ठीक है, तो वो जो है बेगन के नाम से आपको मिलेगा। थियोडिकार्ब की अगर बात करते हैं तो देखिए लार्विन के नाम से जो है मार्केट में ये प्रोडक्ट आपके लिए अवेलेबल रहता है। ओके, नेक्स्ट देखिए सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड हमारे पास आता है, ठीक है, जो सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड ग्रुप है अब वो किस नाम से आपको मिलते हैं, देखिए बेट साइफ्लूथ्रिन। बेट साइफ्लूथ्रिन की बात करें 2.45 एससी का जो आपके पास ये इंसेक्टिसाइड रहता है, सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड है, ये आपको बुलडॉग के नाम से मिलेगा। वहीं पर अगर देखा जाए तो बाईफेंथ्रिन जो है आपको टाल स्टार के नाम से मिलेगा। साइपरमेथ्रिन जो है साइम्बस या बिलसिप के नाम से जो है मिलता है। ओके, वहीं पर अगर देखा जाए फिनोप्रोथेनरिन जो है आपको किस मियोथ्रिन नाम से मिलेगा, ठीक है। वहीं पर फेनमेलरेट की बात करें, देखिए अगर फेनमेलरेट भी मोस्टली आपको ग्रेन्यूल फॉर्म में भी मिल जाता है, डस्ट फॉर्म में भी मिल जाता है, लिक्विड फॉर्म में भी मिल जाता है। मोस्टली देखा जाए तो कट वॉर्म के लिए ज्यादातर इस्तेमाल में लाया जाता है। पैराफिन के नाम से जो है आपको ये मार्केट में मिलेगा। अल्फा मेथ्रिन की अगर बात करें तो ये जो है अल्फा गार्ड के नाम से मार्केट में अवेलेबल रहता है।
फ्यूमिगेंट की बात करें देखिए तो एल्यूमिनियम फॉस्फाइड है सेलफॉस के नाम से, मोस्ट कॉमन ये है कौन सा, सेलफॉस के नाम से जो है फ्यूमिगेंट एल्यूमिनियम फॉस्फाइड जो है मार्केट में आपको अवेलेबल मिलता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है आपके पास, न्यू इंसेक्टिसाइड ग्रुप जो हमने देखे कौन कौन से, न्यू निकोटिनॉइड हो गए, ठीक है, पायरोल ग्रुप हो गया, एवरमेक्टिन हो गया। तो ये जो हमारे पास ग्रुप है इन्हें क्या कहा जाता है, न्यू इंसेक्टिसाइडल ग्रुप। देखिए न्यू निकोटिनॉइड में अगर हम बात करें तो इमिडाक्लोप्रिड जो मोस्ट कॉमन है हमारे पास किस कॉन्फिडर के नाम से आपको मिलेगा। अलग अलग कंपनीज की बात करें तो इमिडा के नाम से मिलता है, कई जगह इमिडाक्लोप्रिड के नाम से ही आपको ये मिलेगा। तो डिफरेंट जो है इनके क्या रहते हैं, अलग अलग ट्रेड नेम रहते हैं। थायोमिडोजेम की देखिए बात करें तो क्रूजर और एक्टारा के नाम से आपको ये मिलेगा। एसिटेमिप्रिड की बात करें तो प्राइड के नाम से ये इंसेक्टिसाइड मार्केट में आपके लिए अवेलेबल रहता है। नेक्स्ट देखिए न्यू इंसेक्टिसाइड ग्रुप की बात करें तो पायरोल इंसेक्टिसाइड हमारे पास आते हैं। फिप्रोनिल, ठीक है, फिप्रोनिल एससी में मिल जाता है, फिप्रोनिल ग्रेन्यूल में भी मिल जाता है आपको। ओके, तो रीजेंट के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल रहता है। एवरमेक्टिन की अगर बात करें, एवरमेक्टिन में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए इमामेक्टिन बेंजोइट, ठीक है, प्रोलेन के नाम से आपको ये मिलेगा, प्रोक्लेम के नाम से, सॉरी किसके नाम से, प्रोक्लेम के नाम से मार्केट में ये मिलता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है किसके लिए, जो सकिंग टाइप पेस्ट रहते हैं, ओके, उनके लिए ये इंपॉर्टेंट है, एक तरह से इंसेक्टिसाइड है। वहीं पर जो बोरर है, ओके, सकिंग टाइप पेस्ट और बोरर के लिए मोस्ट इफेक्टिव इंसेक्टिसाइड जो है आजकल ये रहता है कौन सा, इमामेक्टिन बेंजोइट। और इसकी डोजेज की बात करें देखिए काफी कम जो है, लगभग पांच एम एल के आसपास पर लीटर में जो है इसको, ठीक है, पर फिफ्टीन लीटर में, ठीक है, पांच एम एल ही पर फिफ्टीन लीटर में जो है इसको ऐड किया जाता है। इतनी कम क्वांटिटी में भी ये हाईली टॉक्सिक रहता है। ओके, देखिए स्पिनोसिन्स की बात करें, नेक्स्ट जो ग्रुप है हमारे पास स्पिनोसेड 45% एससी या 2.5% एससी का जो है ट्रेसर या नेचुरल लाइट के नाम से आपको मार्केट में अवेलेबल रहता है। नेक्स्ट देखिए बायोपेस्टिसाइड की अगर बात करें, अब देखिए आपके पास ये न्यू कैटेगरी आती है बायोपेस्टिसाइड, यानी यहाँ पर किसका जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म हो गए, बैक्टीरिया हो गए, वायरस हो गए, फंगस हो गए, उनका इस्तेमाल जो है किया जाता है किसको, इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए। अब देखिए जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस है, बीटी का नाम आपने सुना होगा, एक तरह का सॉइल बैक्टीरियम है, ठीक है, बीटी कॉटन हो गया, बीटी ब्रिंजल हो गया, बीटी सोयाबीन हो गया, तो इस तरह के जो बीटी टोबैको हो गया, तो उन क्रॉप में जो है इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। तो ये जो है मार्केट में अगर आप देखें तो ये डाइपेल, डेल्फिन, हाल्ट हो गया, ठीक है, स्पिस्टीरियन हो गया या बायोलैब के नाम से आपको मिलेगा। वर्टिसिलियम लेकानी की अगर बात करें तो देखिए वर्टिलैक के नाम से आपको मिलेगा। बिवेरिया बेसियाना की अगर बात करें देखिए तो लार्वो वेल के नाम से और बोवेरिन के नाम से आपको मार्केट में अवेलेबल रहता है। वहीं पर हिरसुटेला थॉम्पसोनी की अगर बात करें तो माइकर के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल रहता है। मेटाराइजम एनोस्पोली की बात करें देखिए तो ये भी ब्लूमैक्स के नाम से मिलता है मार्केट में। अगर इसके बाद तो बात करें तो मिसलेनियस हमारे पास रहेगा एक इंसेक्ट से कौन सा है, कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है, फोर परसेंट ये जो है पैडन और कैल्डन के नाम से मार्केट में आपके लिए अवेलेबल रहता है। तो ये देखिए जितने भी यहाँ पर आपको ट्रेड नेम दिखाए गए हैं सभी को जो है आपने एक तरह से याद करना है। एक बात जो है ये याद नहीं रहता प्रैक्टिकली, अगर आपने कभी देखा होगा, ठीक है, अगर आप इंटरेक्ट होंगे फार्मर से तो तब जाके आपको ये सही से याद रहेगा, ध्यान रहेगा। ओके, तो इसलिए जो है Agriculture की बात अगर करें तो प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर हमने पढ़ लिया ये नाम है, अगर कभी देखा नहीं तो भूल जाएंगे। कि अगर आपने देखा होगा कंटिन्यू, अगर घरों में आप जो है एक तरह से Agriculture फैमिली से बिलोंग करते हैं, Agriculture बैकग्राउंड से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको हर एक इंसेक्टिसाइड का अच्छा नॉलेज होगा। नहीं तो अगर हम देखें तो आजकल ऐसे भी हमारे पास देखिए स्टूडेंट मिलेंगे, अगर आप उनको इंसेक्टिसाइड पकड़ा देंगे, ठीक है, Agriculture वालों से ज़्यादा तो आजकल कौन जानते हैं, जो किसान है वो जानते हैं कि कितनी डोजेज हमने डालनी है। ओके, ये भी मैं श्योर हूँ कि बहुत से बच्चों को, ठीक है, किताबी नॉलेज तो बहुत होगी, ऐसे बहुत ज़्यादा जानकारी उनको होगी, बट अगर ऐसा इंसेक्टिसाइड के बारे में पूछ लिया जाए, फंजीसाइड के बारे में पूछ लिया जाए, वो भी पता होगा ट्रेड नेम क्या है, कैसे ये मैन्युफैक्चर होता है, सब पता होगा, बट फील्ड में कितना अप्लाई करना है, किस तरह से अप्लाई करना है, वो जो है नहीं पता होगा। किसान अगर पूछेगा कि कौन सा मेरे में बीमारी लगी है इसमें क्रॉप में, और कौन सा मुझे इसमें जो है फंजीसाइड डालना है, कौन सा इंसेक्टिसाइड डालना है, कितना डालना है, ठीक है, वो पता नहीं होता। तो इस तरह की देखिए नॉलेज होना आपके लिए ज़रूरी है। ओके, किताबी नॉलेज के साथ साथ जो है आपको जो है प्रैक्टिकल नॉलेज, Agriculture क्या है, प्रैक्टिकल ही है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या है, बायोपेस्टिसाइड। बायोपेस्टिसाइड की अगर बात करें देखिए तो एच एस स्मिथ द्वारा 1919 में सबसे पहले जो है बायोपेस्टिसाइड के लिए बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंदर जो है बायोपेस्टिसाइड टर्म जो है इस्तेमाल, या बायो कंट्रोल जो टर्म सबसे पहले किसने दी थी, एच एस स्मिथ द्वारा जो है फर्स्ट यूज की गई थी 1919 में। ओके, 1919 में, कौन सी, बायोलॉजिकल कंट्रोल। उसके बाद देखिए पॉल डी बेच ने 1964 में further refine the term and distinguish natural control from biological control. वहीं पर देखा कि जो 1964 में पॉल डी बेच ने क्या किया, यहाँ पर इन्होंने फर्दर एक टर्म दी, क्या रखा नाम उसका, नेचुरल कंट्रोल, ठीक है। यानी कि एक तरह से जो बायोलॉजिकल कंट्रोल है, बायोलॉजिकल कंट्रोल में नेचुरल कंट्रोल भी आ जाता था पहले, बट जो है इन्होंने उसको अलग किया कि जो नेचुरल कंट्रोल है वो अलग चीज रहती है। बाकी बात करें बायोलॉजिकल कंट्रोल की, बायोलॉजिकल कंट्रोल जो है डिफरेंट थिंग हमारे पास रहती है। ओके, देखिए नेचुरल कंट्रोल में क्या होगा, नेचुरल कंट्रोल में हम किसी भी नेचुरल सब्सटेंस का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि हमने नीम ऑयल का इस्तेमाल किया, नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट का इस्तेमाल किया, ठीक है, पायरिथ्रॉइड का इस्तेमाल किया, पायरिथ्रिन का इस्तेमाल किया, ठीक है। तो वो जो है क्या है, एक तरह से नेचुरल सब्सटेंस से हम कंट्रोल कर रहे हैं इंसेक्ट को या डिजीजेस को, तो वो क्या कहलाएगा हमारे पास, वो कहलाएगा नेचुरल कंट्रोल। वहीं पर बायोलॉजिकल कंट्रोल यहाँ पर क्या है कि यानी हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म का या किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का या किसी इंसेक्ट का ही इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरे इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए, तो वो क्या कहलाता है, बायोलॉजिकल कंट्रोल कहलाता है। ओके, माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड की देखिए अगर बात करते हैं हम, यानी कि यहाँ पर माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड क्या है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनका जो इस्तेमाल है इंसेक्टिसाइड के रूप में किया जाएगा। यानी कि कुछ ऐसे भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, ऐसे बैक्टीरिया हैं, ऐसे फंगस है, ऐसे वायरस हैं जो कि इंसेक्ट में क्या करते हैं, बीमारी कॉज करते हैं, भले वो क्रॉप के लिए कैसे रहते हैं, बेनिफिशियल रहते हैं। यानी कि कुछ है फंगस है, वायरस है, क्रॉप पर इफेक्ट करते हैं, बट ऐसे कुछ फंगस हैं, वायरस हैं जो कि इंसेक्ट पर डिजीज कॉज करते हैं, तो ऐसे इंसेक्ट को, ऐसे फंगस को, ऐसे वायरस को हम क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, बैक्टीरिया को इस्तेमाल करेंगे जो कि इंसेक्ट में ही क्या कर देगा, डिजीज कॉज कर देगा।
ओके, तो ऐसे बहुत सारे क्या है सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म हो गए, ठीक है, बैक्टीरिया हो गए, फंजाई हो गए, प्रोटोजोआ हो गए, वायरसेस हो गए, जो कि क्या करते हैं एक तरह से इंसेक्टिसाइड के रूप में काम करते हैं, यानी कि इंसेक्ट को वो किल कर देते हैं। Product containing these organism are regulated by the environmental protection agency, ठीक है, किससे? ईपीए यानी कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के द्वारा जो है ये रेगुलेट किए जाते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं, इनके किस तरह मैन्युफैक्चर करना है ये जो है कौन रेगुलेट करता है? ईपीए रेगुलेट करता है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी रेगुलेट करती है, ठीक है। Used in governed by the federal insecticide, fungicide and rodenticide act, ठीक है, किसके अंडर आता है ये? F I F R A, यानी कि federal insecticide, fungicide and rodenticide act के अंडर ही सारे के सारे जो है ये कंट्रोल किए जाते हैं। कौन से? जो माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड है या बायोपेस्टिसाइड अगर हम जिन्हें कहें। नेक्स्ट देखिए बैक्टीरियल इंसेक्टिसाइड। बायोपेस्टिसाइड में, माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड में हमारे पास कौन से आते हैं? सबसे पहले बैक्टीरियल, यानी जहां पर हम बैक्टीरिया का इस्तेमाल करते हैं इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए। बेसिलस थुरिंजिएंसिस सभी जानते हैं, जो कि किस लिए? बोरर को कंट्रोल करने के लिए, या पिंक बॉल वॉर्म जो है किसका? कॉटन का पिंक बॉल वॉर्म हो गया, या ब्रिंजल में फ्रूट बोरर हो गया। तो इस तरह के जो बोरर टाइप इंसेक्ट है, मोस्टली अगर कहें जो लेपिडोप्टेरा में आने वाले इंसेक्ट है, जो बोरर्स है, मॉथ हैं, बटरफ्लाइज हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए जो है बीटी जो एक सॉइल बैक्टीरियम है उसका इस्तेमाल किया जाता है। Okay, the BT is a stomach poison. कैसा है ये? स्टमक पॉइजन है, यानी कि ये उनकी जो गट है, ठीक है, उनकी गट में जाकर के फिर as a stomach poison digestive system को ये इफेक्ट करता है और उस तरह से जो है इंसेक्ट को क्या कर देता है, किल कर देता है। और फर्स्टली अगर देखें तो 1902 में जो है इसको जो है सिल्क वॉर्म बॉम्बिक्स मोरी से जो है इसे आइसोलेट किया गया था, ठीक है, जापान में आइसोलेट किया गया था बाय इशिवेटा, ठीक है, कब किया गया था? 1902 में जो है इसे आइसोलेट किया गया था बीटी को। वहीं पर देखा जाए BT was first use an insecticide, use as an insecticide against European corn borer. देखिए किसके अगेंस्ट किया गया था सबसे पहले, इसका जो इंसेक्टिसाइड के तौर पर जो है इसका इस्तेमाल जो है यूरोपियन कॉर्न बोरर पर जो है सबसे पहले किया गया था। कब किया गया था? 1930 में। वहीं पर देखिए अलग जो हमारे पास इसकी अलग स्पीशीज है कौन सी है? बीटी कर्स्टाकी was isolated in 1962 effective against Lepidoptera. उसके बाद जो है उन्नीस सौ बासठ में जो है बीटी कर्स्टाकी को भी जो है आइसोलेट किया गया था। लेपिडोप्टेरल इंसेक्ट के लिए ये भी कैसा रहता है, एक तरह से हार्मफुल रहता है। वहीं पर देखा जाए तो जो बीटी है कैसा रहता है, मोटाइल है, यानी कि मूव करने वाला, मोबिलिटी इसमें पाई जाती है, मूवमेंट करता है, रॉड शेप्ड है, ठीक है। वहीं पर देखा जाए तो gram positive spore producing bacteria जो है ये रहता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या दिया है आपके पास, it takes three to four days to kill the insect. लगभग तीन से चार दिन का समय जो है इंसेक्ट को किल करने में जो है ये लगाता है।
टॉक्सिन प्रोड्यूस बाय बीटी, यानी कि जो ये बीटी रहता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो बैक्टीरिया रहता है, ये भी क्या प्रोड्यूस करता है, टॉक्सिन। कैसे, अल्फा एक्सोटॉक्सिन हो गया, बीटा एक्सोटॉक्सिन हो गया और गामा एक्सोटॉक्सिन, इस तरह के जो है अलग-अलग टॉक्सिन ये प्रोड्यूस करता है, जो कि कैसे रहते हैं, टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करते हैं इंसेक्ट्स में। BT toxin are effective at pH of six to seven, यानी अगर देखा जाए तो सिक्स से सात की पीएच में, छह से सात की पीएच में, जो कि हाइंड गट में या मोस्टली बात करें जो कि गट रहती है इंसेक्ट की उसमें पाई जाती है, तो वहां पर ये हाईली इफेक्टिव रहता है। तो इस तरह से जो है ये टॉक्सिन प्रोड्यूस करके जो है इंसेक्ट को किल कर देता है। नेक्स्ट देखिए अब आपके पास आता है BT strain registered under insecticide act in India. अब देखिए हमने सबसे पहले जाना कि जो इंसेक्टिसाइड एक्ट 1968 में जो रिलीज हुआ था इंसेक्टिसाइड एक्ट सेकेंड सितंबर को, उसमें क्या किया गया, रेगुलेशन लाई गई, रेगुलेट किया जाता था यूज को, प्रोडक्शन को, मार्केटिंग को, डिस्ट्रीब्यूशन को, ठीक है, सेल्स को, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को, यानी कि जितने भी इंसेक्टिसाइड फॉर्म होंगे, यूज होंगे या प्रोड्यूस होंगे, मैन्युफैक्चर होंगे, तो वो जो है रजिस्टर होने चाहिए, किसके अंडर होने चाहिए, इंसेक्टिसाइड एक्ट के अंदर जो है वो रजिस्टर होने चाहिए। वहीं पर बात करते हैं जो बीटी के स्ट्रेन्स हैं अलग-अलग, जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस के जो अलग-अलग स्ट्रेन्स हैं, ओके, जैसे कि हमारे पास देखिए यहाँ पर कौन सा है, इजराइलियंसिस है, कर्स्टाकी है, सैंडिगो है, ठीक है, लेंटीमोर्बस है। तो ये जो अलग-अलग स्ट्रेन्स है इनको भी जो है रजिस्टर किया गया है इंसेक्टिसाइड एक्ट के अंडर, ठीक है। तो ये कौन से हैं हमारे पास यहाँ पर जो लिस्ट दी गई है, इनको जो है रजिस्टर किया गया है इंसेक्टिसाइड एक्ट के अंदर, और किन के लिए इनको इस्तेमाल किया जाएगा उसको जो है यहाँ पर इसकी इंफॉर्मेशन आपके पास दी गई है। देखिए जो बीटी इजराइलेंसिस है उसको जो है मॉस्किटो और ब्लैक फ्लाई लार्वे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, ये जो है रजिस्टर किया गया है, ठीक है। वहीं पर देखा जाए तो जो बीटी कर्स्टाकी है आपके पास लेपिडोप्टेरन लार्वे के लिए जो है हाईली इफेक्टिव है। वहीं पर देखा जाए जो बीटी सैंडिगो है आपके पास कोलोरेडो पोटैटो बीटल और लार्वा के लिए जो है ये क्या है, एक तरह से हार्मफुल रहता है, इस्तेमाल जो है किया जाता है। वहीं पर देखा जाए तो जो बीटी पोपिली है और बीटी हमारे पास कौन सा है, लेंटीमॉर्बस है। ये जो स्ट्रेन्स रहते हैं बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरियम के, use to control coleopteran pest, यानी कि जो बीटल्स रहते हैं, वीविल्स रहते हैं, जो किस कैटेगरी में आते हैं, कोलियोप्टेरा के अंदर आते हैं, ठीक है, तो उनको कंट्रोल करने के लिए जो है इसे इस्तेमाल में लाया जाता है। तो याद रखना है आपने, ये जो स्ट्रेन्स है बेसिलस थुरिंजिएंसिस के, इनको जो है रजिस्टर किया गया है इंसेक्टिसाइड एक्ट के अंदर। ओके, नेक्स्ट देखिए commercial bacillus thuringiensis formulation available. अब देखिए फॉर्मुलेशन क्या है हमारे पास, इंसेक्टिसाइड किस फॉर्म में अप्लाई किया जाएगा, किस फॉर्म में वो अवेलेबल रहेगा। तो फॉर्मुलेशन का अगर नॉर्मली बात करें तो लिक्विड फॉर्मुलेशन पाई जाती है, ठीक है, सॉलिड फॉर्मुलेशन पाई जाती है। सॉलिड में देखा जाए तो ग्रेन्यूल पाया जाता है, डस्ट फॉर्मुलेशन पाई जाती है। ओके, लिक्विड में भी हमारे पास जो है अलग-अलग टाइप की फॉर्मुलेशन पाई जाती है। कुछ वेटेबल पाउडर होते हैं जिनको जो पाउडर फॉर्म होते हैं बट उनको घोल करके फिर अप्लाई करना रहता है। ओके, वहीं पर हमारे पास कुछ गैसियस फॉर्मुलेशन पाई जाती हैं। तो इस तरह से क्या है, अलग-अलग फॉर्मुलेशंस पाई जाती हैं। फॉर्मुलेशन यानी फॉर्म के किस फॉर्म में उसे अप्लाई किया जाएगा या किस फॉर्म में वो अवेलेबल रहेगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस है किस किस फॉर्म में हमारे पास देखिए अवेलेबल रहता है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट नेम डाइपेल डब्ल्यूपी फॉर्म में है। देखिए यहाँ पर हमारे पास किस फॉर्म में है, डब्ल्यूपी यानी कि वेटेबल पाउडर के रूप में आपको मिल जाएगा, पाउडर फॉर्म में मिलेगा और आपको पानी में घोल करके इसे अप्लाई करना है। ओके, तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस का एक स्ट्रेन है ये। देखिए यहाँ पर टारगेट पेस्ट कौन से हैं, यहाँ पर स्प्रूस बडवॉर्म हो गया, वहीं पर जिप्सी मॉथ है, बैगवॉर्म है, फॉल कैंकर वॉर्म है और जो कैबेज लूपर है उसके लिए इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। वहीं पर देखिए थुरीसाइड, थुरीसाइड के नाम से भी आपको ये केमिकल मिलेगा 45% एलवी, ठीक है। वहीं पर जो है आप देखिए तो ये जो है बैग वॉर्म के लिए, वहीं पर स्पाइन वॉर्म के लिए, फॉल वॉर्म के लिए, जिप्सी मॉथ हो गया, string and fall canker worm हो गया या बर्ड वॉर्म, इन इंसेक्ट के लिए जो है ये हाईली इफेक्टिव जो है ये रहता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या आता है आपके पास, नोवोडर फ्लोवेबल, ठीक है। नोवोडर फ्लोवेबल के नाम से जो है आपको प्रोडक्ट मिलेगा जिसमें जो है बीटी का कौन सा स्ट्रेन होगा, टेनिब्रियोन्सिस स्ट्रेन होगा, जो कि कोलोराडो पोटैटो वीबिल जो रहता है, पोटैटो लीफ बीटल जो रहता है उसको कंट्रोल करने के लिए जिसका इस्तेमाल किया जाता है। वहीं पर देखिए नेक्स्ट आपको four A forty eight B के नाम से मिलेगा, डाइपेल टू एक्स डी एफ के नाम से मिलेगा या फोर ए सेवेंटी सिक्स बी के नाम से आपको जो अलग अलग स्ट्रेन जो है करस्टाकी स्ट्रेन जो रहता है बीटी का वो आपको अवेलेबल रहता है। इन नामों से जो है आपको वो मार्केट में अवेलेबल रहता है। देखा जाए तो जिप्सी मॉथ हो गया, बडवॉर्म हो गया, ठीक है, जैकपाइन बडवॉर्म हो गया, ईस्टर्न हेमलॉक लूपर हो गया, व्हाइट मार्क टसक मॉथ हो गया या फॉरेस्ट टेंट कैटरपिलर हो गया। जितने भी हमारे पास क्या है यहाँ पर दिए गए इंसेक्ट्स हैं इनके लिए हाईली इफेक्टिव रहता है। ओके, ये किस तरह के हैं, बीटी के स्ट्रेन्स है जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरियम है उसके अलग अलग हमारे पास यहाँ पर प्रोडक्ट है। नेक्स्ट देखिए एक्वाबैक के नाम से आपको कौन सा मिलेगा, इजराइलेंसिस, जो बीटी का इजराइलेंसिस स्ट्रेन है वो आपको एक्वाबैक के नाम से मिलेगा और एक्वाबैक एक्सटी के नाम से भी वो आपको मिलता है। मॉस्किटो को कंट्रोल करने के लिए वो हाईली इफेक्टिव रहता है। बीटीके के नाम से देखिए आपको मिलता है कौन सा, जो करस्टाकी है, ठीक है, बीटीके याद रखना है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस वेराइटी कौन सी है यहाँ पर, या स्पीसीज अगर हम कहें स्ट्रेन कौन सा है, करस्टाकी है। ओके, जिप्सी मॉथ है, टेंट कैटरपिलर है और कैबेज लूपर के लिए हाईली इफेक्टिव है। नेक्स्ट देखिए टैंकर के नाम से जो ग्रेन्यूल फॉर्मुलेशन है, ठीक है, वो भी आपको मिलेगी किसकी, इजराइलेंसिस की। वेटोबैक के नाम से भी मिलती है, वेक्टोबैक अलग अलग जो है इसमें कंसंट्रेशन 200 जी की नाम से मिलेगा, टू सिक्स हंड्रेड जी की कंसंट्रेशन से आपको मिलेगा, तो कौन सा, इजराइलेंसिस। ये जो है मॉस्किटो और ब्लैक फ्लाइज के लिए ये स्ट्रेन जो है हाईली इफेक्टिव रहते हैं। वहीं पर देखिए नेक्स्ट हमारे पास आता है वो वायरस पेस्टिसाइड। अभी तक तो हमने देखे कौन से बैक्टीरियल पेस्टिसाइड यानी कि बीटी के अलग अलग स्ट्रेन जो कि बैक्टीरिया इस्तेमाल किया जाता है बायो कंट्रोल एजेंट के रूप।
अब देखिए नेक्स्ट जो है हमारे पास कौन सा आता है यहाँ पर एनपीवी, जिसे कि न्यूक्लियो पॉलीहेड्रल वायरस के नाम से जाना जाता है। इसको भी जो है एक इंसेक्टिसाइड के रूप में इस वायरस को इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए फॉर्मुलेशन किसके नाम क्या है, H A N P V, S I N P V, A A N P V, V P N A T, spodopterin, ठीक है, स्पोडेक्स, एल्कार है, वायरिन है, जिपचेक है, ठीक है, सिड एक्स है या मेड एक्स है। देखिए अलग अलग नाम से जो है ये आपको मिलेगा, ठीक है, सॉरी जिपटेक्स तक है इसका, ठीक है। वहीं पर देखा जाए तो ये देखिए हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लिए, स्पोडोप्टेरा लिट्यूरा के लिए, ठीक है, एम सेक्टा एल्बी स्ट्राइका के लिए मोस्टली देखा जाए तो जो आपके हेमी सॉरी जो लेपिडोप्टेरन पेस्ट है उनके लिए जो है ज्यादा इफेक्टिव जो है ये रहता है। वहीं पर देखिए ग्रेन्युलोसिस वायरस यानी कि जीवी जो आपके पास क्या है वायरस है, जिसका एज एन इंसेक्टिसाइड के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपको सीडेक्स और मेडेक्स के नाम से मिल जाएगा, एग्रोविर के नाम से मिल जाएगा या पीटीएम बेक्यूलो वायरस के नाम से आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। सीडिया पोमिनेला है, एग्रोटिस सेगेटम है, ये हमारे पास कौन सा है, टॉर्फिमिना, ठीक है, थॉर्मिया ओपरक्यूलेला, ठीक है। जो थॉर्मिया ओपरक्यूलेला हमारे पास इंसेक्ट रहता है उसको कंट्रोल करने के लिए जो है इस्तेमाल में लाया जाता है ग्रेन्युलोसिस वायरस। देखिए ये हमारे पास अलग अलग क्या है यहाँ पर वायरस के स्ट्रेन्स हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो कौन से हमारे पास फंगल स्ट्रेन है, ऐसे फंगस जिनका जो है इंसेक्टिसाइड के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए सबसे पहले कौन सा है हमारे पास, ब्यूवेरिया बेसियाना। ये क्या कॉज करता है, व्हाइट मस्करडाइन डिजीज कॉज करता है। मस्करडाइन डिजीज के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है। मोस्टली बी में अगर देखा जाए तो जो बी कीपिंग में भी एक तरह से मोस्ट कैसी डिजीज रहती है, ये हाईली इफेक्टिव डिजीज रहती है जो कि किल कर देती है पूरी की पूरी पॉपुलेशन को जो है वो किल कर देती है, ठीक है। ये जो है देखा जाता है ब्रांड नेम से मिलेगा, माइको मायो कंट्रोल के नाम से मिलेगा, ठीक है। वहीं पर नेचुरलिस के नाम से मिलेगा, कोनिडिया, ऑस्ट्रीनोल, बायोवंडर, बायोसॉफ्ट हो गया, माइकोजाल हो गया। और कंट्रोल करने के लिए व्हाइट फ्लाई, सकिंग पेस्ट हो गया, और साथ साथ कॉफी बेरी बोरर है, कॉर्न बोरर है, राइस के पेस्ट हो गया, हेलिकोवर्पा हो गया, ठीक है, डायमंड बैक मॉथ हो गया, तो इनको कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। वहीं पर देखिए पिसिलोमाइसिस की अगर बात करें हम, पिसिलोमाइसिस फ्यूमोसोरोसियस, ये जो हमारे पास फंगस रहता है F P F R ninety seven T M priority इस नाम से आपको मिल जाएगा। व्हाइट फ्लाई और थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए, माइट्स को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल में जो है ये लाए जाते हैं। ओके, तो ये किस तरह के स्ट्रेन है हमारे पास, फंगल स्ट्रेन है। मेटाराइजम एनोस्पोली की बात करें तो ग्रीन मस्केडाइन डिजीज कॉज करती है ये। Bio ten twenty, bioblast TM, biomagic, multiplex Metarhizium के नाम से आपको मिलेगा ये। ब्लैक वाइन वीविल हो गया, टर्माइट हो गया, ब्राउन प्लांट हॉपर है, रूट ग्रब्स है, सकिंग पेस्ट है, लोकस्ट और ग्रास हॉपर हो गया। और साथ साथ रेड हेडेड जो कॉक या कैटरपिलर जो रहते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए जो है इनको इस्तेमाल में लाया जाता है। ओके, वहीं पर देखिए नेक्स्ट हमारे पास आता है कौन सा, मेटाराइजम फ्लेविवायरड। जो मेटावायरस तो जो हमारे पास मेटाराइजियम फ्लेवोवायरिडी है, ग्रीन मसल्स और बायोग्रीन के नाम से आपको ये मार्केट में अवेलेबल रहता है। ये जो है लोकस्ट ग्रास हॉपर को, रेड हेडेड कॉक चैफर को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। वर्टिसिलियम लेकानी की अगर बात करें तो किससे, व्रिटलैक के नाम से, माइकोटेल के नाम से, इनोवर्ट के नाम से, बायोकैच के नाम से और वर्टिकेयर के नाम से जो है आपको ये मार्केट में अवेलेबल रहता है। देखिए एफिड को, थ्रिप्स को और स्केल इंसेक्ट हो गए, मिलीबग हो गए, व्हाइट फ्लाई हो गए और जो साथ में मिलीबग और स्केल इंसेक्ट मोस्टली अगर देखा जाए तो जो सकिंग टाइप ऑफ पेस्ट है उनके लिए कैसा रहता है, हाईली इफेक्टिव जो है ये स्ट्रेन हमारे पास रहता है। ओके, तो ये थी हमारी क्लास आज के किसके ऊपर, insecticide and classification of insecticide. इसमें हमने क्या जाना यहाँ पर कि जो भी हमारे पास क्या रहते हैं इंसेक्टिसाइड रहते हैं, किस किस कैटेगरी में वो डिवाइड किए गए हैं। इंसेक्टिसाइड की हिस्ट्री के बारे में हमने जाना जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है आपसे, इंसेक्टिसाइड एक्ट के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये आपको सही से जो है इसको एक बार फिर से पढ़ लेना, ठीक है। पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएगी तो जो आपको सही से जो है इसे तैयार कर लेना। ओके, चलिए उम्मीद है सबको जो है सही से समझ आएगा। अगर किसी का कोई सवाल रहता है तो नेक्स्ट क्लास में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएगी, जैसे ही आपको अगर कोई डाउट रह जाता है इसमें तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, नेक्स्ट क्लास में आप पूछ सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।